दोस्तों, यदि आप केवल 10वीं पास है तो आपके लिए ITBP में एक शानदार भर्ती आ चुकी है कांस्टेबल ड्राइवर के पदों पर, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया कब से स्टार्ट होंगे, इसमें आपकी उम्र सीमा क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या होगी, चयन प्रक्रिया किस प्रकार होगा, पूरी जानकारी सामने आ चुकी है क्योंकि इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। मैं इस video में इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी अभी स्क्रीन पर चलकर नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग बताता हूं, जिससे आपको पूरी डिटेल जानकारी समझ में आ पाए। Video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट होगा आपको मिलता रहेगा। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, भर्ती के बारे में पूरी डिटेल जानकारी आपको समझाते हैं।
दोस्तों अभी जो देख पा रहे होंगे ये ITBP के द्वारा निकाला गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। हालांकि ये अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन है, लेकिन इसमें लगभग हर एक जानकारी क्लियर कर दी गई है। भर्ती जो होने वाली है साथियों, कांस्टेबल ड्राइवर के पदों पर होने वाली है। इसके लिए ऑनलाइन माध्यम से एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं। सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ग्रुप सी स्तर की ये आपकी भर्ती होगी, जिसमें आपकी सैलरी लेवल थ्री के तहत इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक जो है आपकी सैलरी होने वाली है। बाकी पोस्ट की जानकारी इन्होंने कैटेगरी वाइज बताया है कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी होने वाली है। पद का नाम देखेंगे तो कांस्टेबल ड्राइवर है। कुल वैकेंसी की बात की जाए तो 545 सीटों पर वैकेंसी होगी। ओनली मेल कैंडिडेट यानी पुरुष के लिए ये भर्ती होगी। जनरल के लिए देखेंगे 209 सीटें हैं, एससी के लिए 77, एसटी के लिए 40, ओबीसी के लिए एक सौ चौंसठ, ईडब्ल्यूएस के लिए 55 और टोटल कुल मिलाकर देखेंगे तो 545 पदों पर यह भर्ती प्रक्रिया आपकी पूरी होने वाली है। बाकी नोट में इन्होंने बताया है कि ये वैकेंसी टेंटेटिव है, इसमें आपको वैकेंसी बढ़ाई भी जा सकती है, घटाई भी जा सकती है। बाकी इसका जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन होगी, इसकी जो भी अपडेट होगी, जो ITBP के ऑफिशियल Website है, इस पर आपको देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो फॉर्म भरने के लिए सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखे गए हैं। हालांकि एप्लीकेशन फ़ी सबके लिए नहीं है, जो ओबीसी वाले कैंडिडेट होंगे, जो जनरल वाले कैंडिडेट होंगे, जो ईडब्ल्यूएस वाले होंगे, इनको सौ रुपये देने हैं। बाकी कोई एससी एसटी वाले कैंडिडेट है, इनको किसी भी प्रकार की एप्लीकेशन फ़ी देने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक्स सर्विसमैन को भी कोई पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करें साथियों तो इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी जो उम्र होगी, अगर आप जनरल वाले होंगे तो इक्कीस साल मिनिमम और मैक्सिमम सत्ताईस साल होगी। अगर ओबीसी होंगे तो इक्कीस साल आपका मिनिमम और मैक्सिमम आपकी तीस साल होगी। और कोई एससी एसटी वाले होंगे तो इक्कीस साल से लेकर बत्तीस साल आपकी जो उम्र है वो रखा गया है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो आप दसवीं पास होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। साथ में आपके पास हेवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी है, तभी फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं, क्योंकि ये ड्राइवर के पदों पर भर्ती है तो ड्राइविंग लाइसेंस कंपलसरी है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर बताया गया है कि इसके लिए जो एप्लीकेशन एक्सेप्ट किए जाएंगे सिर्फ ऑनलाइन मोड में ही किए जाएंगे। इस वेबसाइट से ही आपको फॉर्म को फिल करना है, किसी भी प्रकार की ऑफलाइन माध्यम से जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट नहीं करे जाएंगे। नीचे जब आप आएंगे तो वैकेंसी का सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में इन्होंने जानकारी दिया है। तो इसमें बताया गया है कि आप सभी का जो पीईटी होगा वो पहले होगा, फिर आप सभी का पीएसटी होगा, फिर रिटन एग्जाम होगा, फिर आप सभी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपकी जो है, अ, स्किल टेस्ट जिसमें ड्राइविंग आपकी चेक की जाएगी, फिर आप सभी का मेडिकल, फिर ज्वाइनिंग प्रक्रिया आपकी कंडक्ट कराई जाएगी। तो इतने सारे स्टेज में आपकी वैकेंसी प्रक्रिया कंप्लीट होगी। इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की बा-, बात की जाए तो 8 अक्टूबर से आप सभी का फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया स्टार्ट होगी और इसका लास्ट डेट 6 नवंबर 2024 तक रखे जाएंगे। तो ये अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन था, बाकी डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो इसमें पीईटी के बारे में जानकारी दी जाएगी, फिर पीएसटी के बारे में जानकारी मिलेगी, फिर इसका रिटन एग्जाम का जो सिलेबस होगा उसके बारे में जानकारी आपको देखने को मिलेगा। ए टू जेड जानकारी इसका जो जब डिटेल नोटिफिकेशन अप्लाई का जो डेट है उम्मीद रखें उससे 2 दिन पहले या एक हफ्ता पहले या हो सकता है सेम डेज पे भी इसका डिटेल नोटिफिकेशन आ सकता है। बाकी इससे जुड़ी हर एक जानकारी के लिए मैंने आपको video डिस्क्रिप्शन में लिंक उपलब्ध करवा दिया है। इस वेबसाइट पर आएंगे जहां पर पूरी जानकारी आपको बताई गई है और यहीं से इसका जो नोटिफिकेशन मैंने दिखाया यहां से आप शॉर्ट नोटिफिकेशन डाउनलोड कर कर आप भी पूरी डिटेल जानकारी समझ सकते हैं। बाकी ये video आपको कैसा लगा अपना राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप इस भर्ती के बारे में आपको बताया। आशा और उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो video को लाइक शेयर जरूर कीजिए। जैसे ही इसका अप्लाई का लिंक एक्टिव होगा मैं डिटेल video के साथ आप सभी के बीच उपस्थित होऊंगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।